नमस्ते दोस्तों, मैं मौर्य आपके अपने YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखित रश्मिरथी इस खंड काव्य की कथावस्तु या उसका सारांश रूप में भावार्थ देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं रश्मिरथी इस खंड काव्य या इस महाकाव्य के कथावस्तु। इस खंड काव्य का प्रकाशन उन्नीस सौ बावन में होता है और रश्मि रथी का अर्थ होता है वह व्यक्ति जिसका रथ रश्मि अर्थात सूर्य के किरणों के समान प्रकाशमान हो। इस काव्य में रश्मिरथी यह नाम कर्ण का है। हम कर्ण को जानते हैं, महाभारत का बहुत ही एक यशस्वी पात्र है, नायक है और उसके चरित्र में जो सूर्य की कृति है या उसको सूर्यपुत्र भी कहा जाता है, सूर्य के समान वह प्रकाशमान है। कर्ण महाभारत के महाकाव्य का जो ऐसा पात्र है जो यशस्वी पात्र हम जिसको बोल सकते हैं, जिसका बलिदान अपने मित्र के लिए होता है। महाभारत के कर्ण के जीवन पर ही यह खंड काव्य लिखा है। अब थोड़ी सी पृष्ठभूमि के तौर पर हम महाभारत की थोड़ी सी कथा देखेंगे, जिसका जन्म पांडवों की माँ या कर्ण का जो जन्म पांडवों की माँ माता कुंती के गर्भ से ही होता है, लेकिन वह जब जब कुमारिका थी, अविवाहित थी, तब उसका जन्म हुआ था। और कुंती ने लोक लाज की कारण उसको अपने समाज में अपने सम्मान के कारण उसने उसको त्याग दिया था। अपने नवजात शिशु को एक टोकरी में बंद करके नदी में बहा दिया था। अब वह टोकरी में मिला बच्चा एक अधिरथ नाम, अधिरथ और राधा नामक एक दाम्पत्य को मिल जाता है और वो सूत थे। अधिरथ एक सूत था और अधिरथ को कोई संतान नहीं थी, इसलिए उन्होंने उस बच्चे को अपनाया और उसको अपना पुत्र मान लिया। उसकी धर्मपत्नी, जैसे मैंने कहा, राधा और अधिरथ ही दोनों ही कर्ण के जो माता पिता बन गए थे। राधा से पालित होने के कारण कर्ण को राधे भी कहा जाता है, सूत पुत्र कहा जाता है, रश्मिरथी कहा जाता है, जैसे राधे कहा जाता है, जैसे उनको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। कौरव पांडवों का वंश परिचय यह है कि दोनों महाराज शांतनु के कुल में उत्पन्न हुए थे और शांतनु से कई पीढ़ी ऊपर महाराज कुरु हुए थे, इसीलिए कौरव पांडव दोनों कुरुवंशी कहलाते हैं। शांतनु का विवाह गंगा जी से हुआ था, जिनसे कुमार देवव्रत का उत्पन्न होना या उनका जन्म होना, और यही देवव्रत भीष्म कहलाते हैं। अब हम भीष्म की प्रतिज्ञा को हर कोई जानता है। भीष्म ने अपनी चढ़ती जवानी में ही आजीवन ब्रह्मचारी होने का या रहने का जो प्रतिज्ञा या भयानक प्रतिज्ञा ली थी। महाराज शांतनु ने विषाद कन्या सत्यवती से विवाह किया था, जिससे उन्हें चित्रांगद और विचित्रवीर्य ऐसे दो पुत्र हुए थे। चित्रांगद कुमार अवस्था में ही एक युद्ध में मर जाते हैं या मारे जाते हैं।
और विचित्र वीर्य की दो पत्नियां थी, एक अंबालिका और एक अंबिका। ऐसे दो पत्नियां थी, लेकिन क्षय रोग के हो जाने के कारण विचित्र वीर्य भी निसंतान ही मर जाते हैं। लेकिन होता ऐसा है कि ऐसी अवस्था में वंश चलाने के लिए कोई ना कोई तो रहना चाहिए, इसलिए सत्यवती ने व्यास जी की व्यास जी को आमंत्रित किया और व्यास जी ने नियोग पद्धति से विचित्र वीर्य की दोनों पत्नियां, जो विधवा पत्नियां थी, उन दोनों विधवा पत्नियों से पुत्र उत्पन्न किए। अम्बी अंबिका से धृतराष्ट्र उत्पन्न हुआ और अंबालिका से पांडु जन्म लिए। अब होता ऐसा है कि मातृ दोष के कारण धृतराष्ट्र जन्म से ही अंधे थे और पांडु जो पीलिया रोग से ग्रसित थे। होता आगे ऐसा है कि अंबिका की प्रेरणा से व्यास जी ने उनकी दासी से तीसरा पुत्र उत्पन्न किया जिसका नाम विदुर हुआ। अर्थात तीनों भी जो पुत्र थे कुछ न कुछ दोष से ग्रसित थे। राजा धृतराष्ट्र के सौ पुत्र हुए एक ही पत्नी से, हम जानते हैं महारानी गांधारी से। अब सौ पुत्र यानी कौरव कहलाते हैं। महाराज पांडु के दो दो पत्नियां थी, उन दोनों पत्नियों से एक एक कुंती थी, दूसरी माद्री थी। परंतु ऋषि से मिले शाप के कारण स्त्री समागम से पांडु विरक्त रहते थे। कुंती ने अपने पति की आज्ञा से तीन पुत्र तीन देवता से उत्पन्न किए, जिसमें पहला एक कुमार अवस्था में ही उन्होंने कुंती ने सूर्य समागम से कर्ण को उत्पन्न किया था। उसी प्रकार विवाह के पश्चात उन्होंने तीन पुत्र उत्पन्न किए। उसमें धर्मराज से युधिष्ठिर, पवनदेव से भीम और इंद्र से अर्जुन को उत्पन्न किया। माद्री के एक ही गर्भ से दो पुत्र हुए, एक नकुल दूसरे सहदेव, हम जानते हैं। और ये दोनों भाई भी महाराज पांडु के अंश नहीं थे, दोनों अश्विनी कुमारों के ये अंश थे। पांडु के मरने के पश्चात माद्री सती हो जाती है और पांचों पुत्र के पालन का भार जैसे कुंती पर आ पड़ता है। माद्री महाराज शल्य की बहन थी, वही शल्य जो महाभारत के युद्ध में कर्ण का सारथी बन गया था। इस रश्मिरथी नामक खंड काव्य में कर्ण दुर्योधन से मिलने और कर्ण के पराक्रम के साथ की जो कथा वर्णित है और कर्ण की मृत्यु के साथ यह खंड काव्य जैसे समाप्त हो जाता है। यह खंड काव्य सात सर्गों में विभाजित है। पहला सर्ग देखिए, पहले सर्ग में कर्ण और अर्जुन की प्रतियोगिता का वर्णन है। जैसे दोनों, एक और कर्ण है, एक और अर्जुन है और दोनों में प्रतियोगिता होनी जा रही है। जब लोगों को या वहाँ पर बैठे राजा महाराजों को यह पता चलता है कि कर्ण एक सूत पुत्र है, तो एक सूत पुत्र का क्षत्रियों के साथ युद्ध कैसे हो सकता है। इस कारण कर्ण को उसकी जाति या उसका कुल पूछा जाता है और उस कारण उसको अपमानित किया जाता है। इससे कर्ण के हृदय में अर्जुन के प्रति द्वेष निर्माण हो जाता है जो स्थायी है।
और दुर्योधन उस समय कर्ण का साथ देता है और अपना उसे सखा मान लेता है और अंग देश का उसे राजा घोषित कर देता है। द्वितीय सर्ग ऐसा आता है कि कर्ण परशुराम में परशुराम के आश्रय में रहकर या परशुराम कर्ण के गुरु है, उनके आश्रय में रहकर वो शिक्षा ग्रहण करता है, शिक्षा को अर्जित करता है। वहाँ कर्ण अपनी जाति को छिपाकर उस अपने आप को ब्राह्मण बनाकर या ब्राह्मण बनकर परशुराम का शिष्य बनता है। किंतु इस रहस्य के खुल जाने पर परशुराम को बहुत गुस्सा आता है कर्ण का और कर्ण को वह शाप देते हैं कि समय आने पर उन्होंने जो विद्या सिखाई थी ब्रह्मास्त्र वगैरह, वो विद्या वो भूल जाएगा। अब होता ऐसा है तीसरे सर्ग में, इस सर्ग में पांडवों के वन के लौटने की कथा है, कृष्ण के दूत बनकर हस्तिनापुर चले जाने की कथा है, जिसमें कृष्ण जाकर दुर्योधन को समझा रहे कि तुम सिर्फ पांडवों को पाँच ग्राम या पांच गांव दान में दे दो ताकि ये युद्ध न हो, और वही दान देने के लिए कहता है, लेकिन दुर्योधन है वो पांच गांव भी देने के लिए तैयार नहीं होता है। उल्टा वो कृष्ण पर गुस्सा होके, क्रोधित होके कृष्ण को बांधने जाता है, उनको दंडित करने के लिए जाता है। लेकिन कृष्ण वहाँ पर अपना विराट स्वरूप, विराट रूप दिखाकर सभी महाराजा महाराजाओं को चकित कर देते हैं और कृष्ण द्वारा कर्ण को पांडवों के पक्ष में मिलाने का आदि का ये बड़ा रोचक वर्णन कवि ने इस सर्ग में किया है। चतुर्थ सर्ग में कर्ण की दानशीलता का वर्णन है, जिसमें इंद्र कर्ण के पास दान मांगने के लिए आता है और कर्ण के वो दान दान में कर्ण के कवच कुंडल मांगता है जो उसके शस्त्र है, तथा इंद्र को वो दान में दे देता है। अब कर्ण के पास कुछ नहीं बचता है, निहत्था कर्ण हो जाता है, लेकिन इंद्र कर्ण को एक अमोघ शस्त्र उस बदले में दे जाता है। उस अमोघ शस्त्र का प्रयोग उस महाभारत में करना होगा, ऐसा वो कहता है। पंचम सर्ग में कुंती का कर्ण से मिलना और दोनों का वार्तालाप इसमें दिखाया है। अपने पुत्र को मानती है, अपने ममता का जैसे उद्घाटन वहाँ करती है, ममता निछावर करती है कर्ण पर, और वो अपने पक्ष में आने के लिए कर्ण को जैसे मनाती है। कुंती की बातें सुनकर कर्ण अपनी माँ को आश्वासन देता है कि मैं पार्थ को छोड़कर अन्य किसी पांडव भाई पर हाथ नहीं उठाऊंगा या उसका वध नहीं करूंगा। अर्थात जब अगर पांडव अगर पांच है तो पांच ही पांडव रहे। इस महाभारत के युद्ध में अगर अर्जुन को कुछ हो गया मेरी ओर से, मैंने अगर उसका वध कर दिया तो मैं पांडवों के साथ मिल जाऊंगा। अगर मुझे इस महाभारत में कुछ हो गया तो अर्जुन सहित पांच पांडव रहेंगे, ऐसा कर्ण ने अपनी माँ को आश्वासन दिया। अर्थात कुंती हमेशा पांच पांडवों की ही माँ रही है।
षष्ठ सर्ग में कर्ण और भीष्म का वार्तालाप अंकित है, जिसमें भीष्म युद्ध बंद कराना चाहते हैं और कर्ण को पांडवों एवं कौरवों से मिलकर रहने के लिए सलाह देते हैं, परंतु कर्ण अपने मित्र दुर्योधन के आग्रह पर लड़ने के लिए तैयार होता है। भीष्म पितामह के चरण छूकर वह रण क्षेत्र में जैसे कूद पड़ता है। यहाँ कर्ण बड़ी भयंकरता के साथ पांडव सेना का सेना का जो संहार कर रहा है, ये देखकर वहाँ कृष्ण तुरंत क्या करते हैं, घटोत्कच को कर्ण को भिड़ाकर इंद्र द्वारा दिए गए जो शस्त्र का, जो अमोघ शस्त्र था, वो प्रहार घटोत्कच पर छुड़वा देते हैं और पार्थ को कर्ण से सुरक्षित कर देते हैं। सप्तम सर्ग में कर्ण और अर्जुन का युद्ध दिखाया गया है और भयंकर युद्ध का वर्णन इसमें किया है, जिसमें वह युधिष्ठिर, भीम, नकुल, सहदेव बार बार उसको दान में उनका जीवन दे देता है और चंगुल में फंसा कर भी छोड़ देता है। वह पार्थ से लड़ने के लिए जैसे लालायित होता है, वैसे ही अश्वसेन नामक सर्प बाण के रूप में जो कर्ण के रथ में आकर बैठ जाता है, उस बाण द्वारा पार्थ का विनाश कराने की बात सुनकर कर्ण उसे अपना सहायक बनाने के लिए नहीं मानता और ये कहकर फटकारता है कि यहाँ नर का नर के साथ युद्ध हो रहा है, नर का सर्प के साथ युद्ध नहीं हो रहा है और सर्प को अपना सहायक बनाकर ये कलंक में नहीं लेना चाहता। अंत में कर्ण का रण क्षेत्र में उतरना और उसका जो रथ है ज़मीन में फंसना और फंस जाने पर तभी अर्जुन का कर्ण पर प्रहार करना, ये वर्णन आता है। वह रथ को निकालने का प्रयत्न जैसे ही करता है तो वैसे ही अर्जुन कर्ण पर प्रहार करता है कृष्ण के कहने पर। इस तरह एक शूर, दानी, तपस्वी, व्रती और सत्यवादी कर्ण का महाभारत में अंत हो जाता है, उसका अपने मित्र के लिए बलिदान हो जाता है। तो ये कर्ण के जीवन की कथा है। महाभारत में जो कही है ना, वो कर्ण के जीवन की कथा है, जिसमें अर्थात हम कह सकते हैं कि कर्ण एक ऐसा व्यक्ति था, उसके चरित्र की मिसाल आज भी लोग देते हैं। तो हमें इस रश्मिरथी इस खंड काव्य से इतना ही सब समझना है कि कर्ण की दानशूरता, उसका सत्यवादी होना, उसका निश्चल प्रेम होना, उसका मानवतावादी होना, उसकी मित्रता की मिसाल, ये सारी विशेषताएं कर्ण के जीवन को लेकर आती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये रश्मिरथी खंड काव्य की संक्षिप्त में संपूर्ण जो कथावस्तु भावार्थ रूप में आप लोगों को कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और किस जो काव्य या किस रचना पर आपको वीडियो चाहिए ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस पर मैं वीडियो डालने का पूरा प्रयास करूँगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम रुकते हैं, जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।